निज़ामत फ़ासिलाती तालीम मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के तालीमी प्रोग्राम में मैं डॉक्टर निखत जहाँ आपका खैर मकदम करती हूँ। आज के इस प्रोग्राम में MA Urdu साल अव्वल के तलबा के लिए पेश है सबक़ Ghazal Sinf और उसकी फ़नी खुसूसियात। ग़ज़ल के अशार पर सर धुनना आम बात है। हमें यकीन है कि दो चार ग़ज़ल के शेर आपके हाफिज़े में भी होंगे। ग़ज़ल की मकबूलियत का ये आलम है कि ये सिन्फ़ सुखन अब सिर्फ़ फ़ारसी और उर्दू की मिल्कियत नहीं रही, बल्कि मुख्तलिफ़ हिंदुस्तानी ज़ुबानों जैसे गुजराती, मराठी, कश्मीरी और तेलुगु में भी ग़ज़ल लिखी जा रही है। उर्दू ज़बान में इसका वाफिर ज़ख़ीरा मौजूद है। क्या कभी आपने ये जानने की कोशिश की है कि ग़ज़ल की मकबूलियत का राज़ क्या है? इसकी हयत और इसकी फ़नी खुसूसियात क्या हैं? इसके मौज़ूआत क्या हैं? आइए हम इससे मुताल्लिक़ मालूमात फ़राहम करते हैं। ग़ज़ल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायने औरतों से या औरतों की बातें करने के हैं। अरबी में क़सीदे की तमहीद को तशबीब या नसीब या वो तमहीद जिसमें महबूब का सरापा बयान किया जाता है, ग़ज़ल कहते हैं। सिन्फ़ क़सीदा जब अरबी से फ़ारसी में पहुंची तो फ़ारसी शोरा ने क़सीदे से ग़ज़ल को अलहदा करके एक मुस्तकिल सिन्फ़ बना दिया। ग़ज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं। ग़ज़ल के अशार के हर मिसरे में काफ़िये की पाबंदी की जाती है। ग़ज़ल का आखिरी शेर मख्ता कहलाता है जिसमें शायर अपना तख़ल्लुस इस्तेमाल करता है। ग़ज़ल के लिए काफ़िया तो लाज़मी है, लेकिन बाद में रदीफ़ का भी इजाफ़ा किया गया। रदीफ़ वो लफ्ज़ या अल्फाज होते हैं जो काफ़िये के बाद आते हैं और हर शेर में उनकी तकरार होती है। अब हम गालिब की ग़ज़ल से इसकी वजाहत करेंगे। दिले नादां तुझे हुआ क्या है, दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। हम हैं मुश्ताक़ और वो बेज़ार, या इलाही ये मांजरा क्या है। मैं भी मुँह में ज़ुबान रखता हूँ, काश पूछो कि मुद्दुआ क्या है। जबकि तुझ बिन नहीं कोई मौजूद, फिर ये हंगामा ए खुदा क्या है। मैंने माना कि कुछ नहीं गालिब, मुफ्त हाथ आए तो बुरा क्या है।
इस गज़ल में पहला शेर मतला है। हुआ दवा मांजरा मुद्दवा खुदा, ये लफ्ज़ खाफिया हैं। क्या है? रदीफ़ है। आखिरी शेर जिसमें गालिब तखल्लुस इस्तेमाल हुआ है वो मख्ता कहलाता है। अब हम गज़ल की फ़नी खुसूसियात पर गुफ्तगू करेंगे। गज़ल का हर शेर मानवी लिहाज से मुकम्मल होता है। इसका दूसरे शेर या अशार से मानवी रब्त नहीं होता। अगर गज़ल के तमाम अशार में ख़याल का तसलसल पाया जाए तो ऐसी गज़ल को गज़ल मुसलसिल कहते हैं। गज़ल के एक शेर यानी दो मिसरों में किसी वसी मज़मून को बयान करना आसान नहीं होता। इसके लिए शायर मुख्तलिफ़ तराकीब इख्तियार करते हैं। एक तरीक़ा ये है कि बात के किसी हिस्से को हज़फ़ कर दिया जाता है और उस जानिब इशारा किया जाता है। जैसे मोमिन का शेर है, ये उज़्रे इम्तिहान जज़्बे दिल कैसा निकल आया, ये उज़्रे इम्तिहान जज़्बे दिल कैसा निकल आया, मैं इल्ज़ाम उसको देता था कसूर अपना निकल आया। इस शेर में ये बात महज़ूफ़ है कि आशिक़ ने महबूब को क्या इल्ज़ाम दिया। उज़्रे इम्तिहान जज़्बे दिल से इशारा मिलता है कि इल्ज़ाम क्या था। महबूब ने आशिक़ से मुलाक़ात का वादा किया था लेकिन वो नहीं आया। आशिक़ इस पर वादा खिलाफ़ी का इल्ज़ाम लगाता है। महबूब ने जवाब दिया कि मैं तुम्हारे जज़्बे दिल का इम्तिहान ले रहा था, अगर तुम्हारे दिल में कशिश होती तो ख़ुद खींच कर चला आता। आशिक़ महबूब को इल्ज़ाम दे रहा था लेकिन महबूब के जवाब से ख़ुद उसका कसूर निकल आया। इसी तरह गालिब का एक शेर है, दिया है दिल अगर उसको बशर है क्या कहिए, दिया है दिल अगर उसको बशर है क्या कहिए, हुआ रक़ीब तो हो नामा बर है क्या कहिए। शेर को पेश नज़र रखें तो ये बात खुलती है कि नामा बर ख़त लेकर महबूब के पास जाता है तो महबूब के हुस्न से मुतासिर होकर उसका आशिक़ हो जाता है। अब नामे का जवाब लाने का सवाल पैदा नहीं होता। आशिक़ कई बार इस तजुर्बे से गुज़रता है। वो अपने दोस्त से इस सूरत हाल का ज़िक्र करता है। दोस्त एक शख्स को लाता है और उसका तारुफ़ कराते हुए कहता है कि वो दयानतदारी के साथ नामाबरी का फ़र्ज़ अंजाम देगा। नामाबर भी वादा करता है कि वो उसको शिकायत का मौका नहीं देगा। नामाबर ख़त लेकर जाता है और वही होता है जो होता आया था। नामाबर रक़ीब बन जाता है और लौट कर नहीं आता। गज़ल का फ़न दरिया को कूज़े में बंद करने का फ़न है। गज़ल में बिलउमूम कोई बात रास्त तौर पर बयान नहीं की जाती, बल्कि बिलवास्ता पैराए इजहार इख्तियार किया जाता है। इसके लिए मजाज़ और सनाए बदाए से काम लिया जाता है। अगर कलाम में लफ्ज़ को लुग़वी मायने में बरता जाए तो उससे हकीकत या हकीकी मायने कहेंगे। इसके बरख़िलाफ़ लफ्ज़ से ऐसे मायने मुराद लें जो इसके हकीकी मायने ना हों तो उससे मजाज़ कहेंगे। मजाज़ की चार किस्में हैं: तशबीह, इस्तियारा, मजाज़ मुरसिल और कनाया। तशबीह में किसी चीज़ को दूसरी चीज़ से मुशाबहत दी जाती है, जैसे मीर का ये शेर है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। इस शेर में लब को गुलाब की पंखड़ी से तशबीह दी गई है। दोनों की मुश्तरका खुसूसियत नज़ाकत है। तशबीह के पांच अज्जा होते हैं। मुशब्बा, जिसको तशबीह दी जाए, इस शेर में लब मुशब्बा है। मुशब्बा बे, जिससे किसी चीज़ को तशबीह दी जाए। मुतज़क्किरा शेर में गुलाब की पंखड़ी मुशब्बा बे है। वजह तशबीह, वो खुसूसियत जिसकी वजह से तशबीह दी गई। शेर में नज़ाकत वजह तशबीह है। गर्ज़ तशबीह, जिस मकसद से तशबीह दी गई। यहाँ गर्ज़ तशबीह लब की नज़ाकत को ज़ाहिर करता है। हुरूफ़ तशबीह, वो हुरूफ़ जिनके ज़रिए मुशाबहत दिखाई जाती है। इस शेर में की सी हुरूफ़ तशबीह हैं। तशबीह निगारी में बाज़ दफ़ा हुरूफ़ तशबीह हज़फ़ कर दिए जाते हैं और दूसरे लफ्ज़ों से मुशाबहत पैदा की जाती है, जैसे मीर तकी मीर का ये शेर, खिलना कम कम कली ने सीखा है उसकी आँखों की नीम ख्वाबी से। यहाँ कली के आहिस्ता आहिस्ता खिलने को महबूब की आँखों की नीम ख्वाबी से तशबीह दी गई है। तशबीह की दो किस्में हैं, एक अक़ली या ख़याली, दूसरे हिस्सी तशबीह। अक़ली या ख़याली वो तशबीह है जिसमें दो चीज़ों में मुशाबहत अक़ल से दरियाफ़्त हो। ये शेर मुलाहिज़ा कीजिए। मेरा सीना है मशरिक़ आफ़ताब दाग़ हिजरां का, मेरा सीना है मशरिक़ आफ़ताब दाग़ हिजरां का, तुलुए सुबह महशर चाक है मेरे गरीबां का। इस शेर में सीने को मशरिक़ से तशबीह दी गई है। मशरिक़ से आफ़ताब तुलू होता है, मेरे सीने की मशरिक़ से भी आफ़ताब निकलता है और वो आफ़ताब है दाग़ हिजरां। जब मेरा गरेबान चाक होगा तो महशर की सुबह तुलू होगी। हिस्सी तशबीह वो है जो हवास खमसा में से किसी हिस्स को मुतवज्जे करे। शेर मुलाहिज़ा कीजिए।
हस्ती अपनी हुबाब की सी है, हस्ती अपनी हुबाब की सी है, ये नुमाइश सुराब की सी है। इस शेर में बसरी तशबीह है। बाज़ तशबीहें किसी कैफियत को इस तरह गिरफ्त में ले आती हैं कि उनको सादा लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। जैसे मीर का ये शेर, मीर उन नीम बाज़ आँखों में, मीर उन नीम बाज़ आँखों में, सारी मस्ती शराब की सी है। तशबीहात पैकर तराशती हैं, तस्वीरें बनाती हैं जो हमारे हवास को बेदार करती हैं। चंद शेर मुलाहिज़ा कीजिए। तुझ लब की सिफत लाले बदख्शां सु कहूँगा, तुझ लब की सिफत लाले बदख्शां सु कहूँगा, जादू हैं तेरे नैन गज़ाला सु कहूँगा। या मीर का ये शेर, भरी आती हैं आज यूँ आँखें, भरी आती हैं आज यूँ आँखें, जैसे दरिया कहीं उबलते हैं। मजाज़ की दूसरी किस्म इस्तियारा है। इस्तियारे की बुनियाद तशबीह पर होती है। अगर हम ये कहें कि अहमद शेर की तरह बहादुर है तो ये तशबीह होगी। बहादुरी की बिना पर अगर हम अहमद को शेर कहें तो ये इस्तियारा होगा। इस्तियारे में मुशब्बा मुस्तआर लहू और मुशब्बा बे को मुस्तार मिन्हो कहते हैं और वजह तशबीह वजह जामे कहलाती है। ये शेर मुलाहिज़ा कीजिए। ये शोख़ी नरगिसे मस्ताना हमसे, ये शोख़ी नरगिसे मस्ताना हमसे, छलक कर रह गया पैमाना हमसे। नरगिसे मस्ताना इस्तियारा है महबूब की आँख का, जो नरगिस के मुशाबे है और जिससे मस्ती झलक रही है। शेर में आँख का जिक्र नहीं, जिसको नरगिस से तशबीह दी गई है। उर्दू गज़ल की ज़ुबान ज़्यादातर इस्तियाराती है। हर इस्तियारा तशबीह के मुख्तलिफ़ इलाक़े रखता है, जिन्हें तलाज़िमा कहते हैं। मिसाल के तौर पर गुलिस्तान, गुलशन और चमन के तलाज़िमे हैं ज़िंदगी, दुनिया और वतन। उर्दू गज़ल के इस्तियारों को हम चंद दायरों में तक़सीम कर सकते हैं, जैसे चमन और उसके मुतालिक़ात, गुलशन, गुलिस्तान, बाग़, बाग़बाँ, बहार, ख़िज़ां, ख़फ़स, आशियाँ, सय्याद, गुलची, खिरमन, बर्ख़, नसीम, सबा, सरसर, गुल, कली, शबनम वग़ैरह। चंद शेर मुलाहिज़ा कीजिए। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने हैं, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने हैं, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग़ तो सारा जाने हैं। मज़हर जाने जाना का शेर है। ये हसरत रह गई क्या क्या मज़े से ज़िंदगी करते, ये हसरत रह गई क्या क्या मज़े से ज़िंदगी करते, अगर होता चमन अपना गुल अपना बाग़ बाँ अपना।
कुछ क़फ़स में इन दिनों लगता है जी, कुछ क़फ़स में इन दिनों लगता है जी, आशियाँ अपना हुआ बर्बाद क्या। हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। बाग़बां ने आग दी जब आशियाने को मेरे, बाग़बां ने आग दी जब आशियाने को मेरे, जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। एक सा कभी किसी की ना गुजरी ज़माने में, एक सा कभी किसी की ना गुजरी ज़माने में, यादश बखैर बैठे थे कल आशियाने में। चमन में गारते गुलचीन से जाने क्या गुजरी, चमन में गारते गुलचीन से जाने क्या गुजरी, क़फ़स से आज सबा बेकरार गुजरी है। इस्तियारों का एक सिलसिला मैकदा और उसके मुतालिक़ात से है, जैसे रिंद, जाम, शराब, मस्ती, पैमाना, ज़ाहिद, नासे और मुहतसिब वगैरह। इन इस्तियारों के मुतनव्व तलाज़ुमे हैं। चंद शेर मुलाहिज़ा कीजिए। उम्र भर हम रहे शराबी से, उम्र भर हम रहे शराबी से, दिले पुरखों की एक गुलाबी से। साखिया यहाँ लग रहा है चल चलाओ, साखिया यहाँ लग रहा है चल चलाओ, जब तलक बस चल सके सागर चले। ज़ाहिद ना तुम पियो ना किसी को पिला सको, ज़ाहिद ना तुम पियो ना किसी को पिला सको, क्या बात है तुम्हारी शराब तहूर की। इनके अलावा गज़ल के और भी इस्तियारे हैं, जैसे मुतालिक़ात सफ़र, मुसाफिर, राह, रहगुज़र, रहबर, रहज़न, क़ाफ़िला, कारवां, जरस, मंजिल, रिख्त सफ़र, गुबार। मुतालिक़ात बहर, मौज, तूफ़ान, गर्दाब, नाव, कश्ती, किनारा, साहिल, मल्लाह, नाखुदा, हुबाब, बुलबुला, ख़तरा। मुतालिक़ात जुनून, दीवाना, बहार, दश्त, सहरा, ज़ंजीर, ज़िंदा। मुतालिक़ात मर्ज़ इश्क, बीमार, दवा, शिफा, इलाज, मसीहा, नज़ा, अयादत। मुतालिक़ात कुफ़्र ईमा, काबा, हरम, दैर, कलीसा, बुत, काफिर, सनम, कुफ़्र, ईमान। मुतालिक़ात बज़्म, महफ़िल, मजलिस, शमा, परवाना। मजाज़ की तीसरी क़िस्म मजाज़ मुरसिल है। इसकी तारीफ़ ये है कि लफ्ज़ को लुग़वी मायनों के अलावा किसी और मायनों में इस्तेमाल किया जाए।
मजाज़ मुरसिल में हकीकी और मजाज़ी मायनों में तशबीह के अलावा कोई और इलाका हो। मजाज़ मुरसिल की चंद किस्में ये हैं। कुल कहकर जुज़ मुराद लें। गर कहे कोई या अली हैदर, भागे कानों में उंगलियां रखकर, जुज़ कहकर कुल मुराद लें। जिस जा हुजूम में बुलबुलो गुल से जगह न थी, जिस जा हुजूम में बुलबुलो गुल से जगह न थी, वहाँ हाय एक बर्ग नहीं एक पर नहीं। इस शेर में गुल के बजाय बर्ग और बुलबुल के बजाय पर कहा गया है। मुसब्बब कहकर सबब मुराद लें। हर एक खार है गुल, हर गुल एक साग़िर ऐश, हर एक दश्त चमन, हर चमन बेहिश्त नज़ीर। सबब कहकर मुसब्बब मुराद लें। जवानी और पीरी एक रात एक दिन का वक्फ़ा है, जवानी और पीरी एक रात एक दिन का वक्फ़ा है, खुमार और नशा में दोनों को खोया हाय क्या समझे। मजाज़ की चौथी किस्म कनाया है। लुग़त में इसके मायने पोशीदा बात के हैं। इल्म बयान में मजाज़ वो लफ्ज़ या अल्फाज को कहते हैं जो हकीकी मायनों में मुस्तामिल ना हो बल्कि मजाज़ी मायने मुराद लिए जाएँ। इससे हकीकी मायने भी मुराद लिए जा सकते हैं। ये शेर मुलाहिज़ा कीजिए। सुबह आया जानिबे मशरिक़ नज़र, सुबह आया जानिबे मशरिक़ नज़र, एक निगारे आतशी रुख सर खुला। निगारे आतशी रुख सर खुला कनाया है सूरज से कि उसका चेहरा आतशी है और सर खुला है। सूरज मशरिक़ से तुलू होता है। अब के जुनू में फासला शायद ना कुछ रहे, अब के जुनू में फासला शायद ना कुछ रहे, दामन के चाक और गरेबां के चाक में। दामन के चाक और गरेबां के चाक में फासला ना रहे, यानी दस्ते जुनू गरेबां को इतना फाड़ दे कि उसका चाक दामन के चाक से मिल जाए। मर जाए ये या कुछ हो किसे ध्यान किसी का, मर जाए ये या कुछ हो किसे ध्यान किसी का, दुनिया में नहीं कोई मेरी जान किसी का। आशिक कनायतन महबूब से कहता है कि तुम्हें हमारा कोई ख्याल नहीं, चाहे हम मरें या जिएं। ग़ज़ल के फ़न में सनत निगारी की ख़ास अहमियत है। इनसे शेर में जहाँ मानवी दिलकशी पैदा होती है, वहीं नग़मगी में भी इजाफ़ा होता है। सनाए की दो किस्में हैं, एक सनाए लफ्ज़ी और दूसरे सनाए मानवी। अब हम सनाए लफ्ज़ी की मिसालों के ज़रिए वजाहत करेंगे। सनत तजनीस ताम। शेर में दो ऐसे लफ्ज़ लाए जाएं जिनका तलफ़्फ़ुज़ एक हो लेकिन मायने मुख्तलिफ़ हों। जैसे सब सहेंगे हम अगर लाख बुराई होगी, सब सहेंगे हम अगर लाख बुराई होगी, पर कहीं आँख लड़ाई तो लड़ाई होगी। इस शेर में लफ्ज़ लड़ाई दो मुख्तलिफ़ मायनों में इस्तेमाल हुआ है। सनत इश्तिक़ाक़। शेर में ऐसे लफ्ज़ लाए जाएं जो एक ही मादे से मुश्तक़ हों। तू मेरे हाल से गाफिल है पर ए गफलत केश, तू मेरे हाल से गाफिल है पर ए गफलत केश, तेरे अंदाज़ तगाफुल नहीं गफलत वाले। इस शेर में गाफिल, गफलत और तगाफुल एक ही मादे से निकले हैं। सनत तकरार या तकरीर। शेर में लफ्ज़ मुकर्रर लाए जाएं। लफ्ज़ों की तकरार से अस्वात की भी तकरार होती है और शेर में नग़मगी पैदा होती है। हमको शिकायत के मज़े आ ही जाते हैं, हमको शिकायत के मज़े आ ही जाते हैं, सुन सुन के दिल ही दिल में वो शर्माए जाते हैं। इस शेर में लफ्ज़ सुन और दिल की तकरार है। सनाए मानवी से शेर की मानवी खूबियाँ वाज़ेह होती हैं। यहाँ पर चंद सनतों की तफसील दी जा रही है। सनत तज़ाद। शेर में ऐसे अल्फाज लाए जाएं जो मायने में एक दूसरे की ज़िद हों, उसको सनत तबाग़ भी कहते हैं। अगर दो मुतज़ाद मायने के लफ्ज़ लाए जाएं तो उसे तबाग़ ईजाबी कहेंगे। गाह जीता हूँ गाह मरता हूँ, गाह जीता हूँ गाह मरता हूँ, आना जाना तेरा क़यामत है। इस शेर में जीता, मरता और आना जाना ये मुतज़ाद अल्फाज हैं। सनत ईहाम। शेर में ऐसा लफ्ज़ लाया जाए जो ज़ू मायने हो, एक करीबी मफ़हूम हो जिसकी तरफ फौरी ज़हन मुंतकिल हो, और दूसरा मफ़हूम बईद हो जो गौर करने पर खुले। शायर का मकसूद मफ़हूम बईद होता है। हमसे अबस है गुमान रंजिश खातिर, हमसे अबस है गुमान रंजिश खातिर, ख़ाक में उश्शाख की गुबार नहीं। यहाँ गुबार के मायने धूल के नहीं बल्कि रंजिश के हैं। सनत मिरातुन नज़ीर। शेर में ऐसे लफ्ज़ लाए जाएं जो आपस में मुनासिबत रखते हों। रो में रख्श उम्र कहाँ देखिए थमे, रो में रख्श उम्र कहाँ देखिए थमे, ने हाथ बाग पर है ना पाहे रिकाब में। इस शेर में रख्श, बाग और रिकाब में मुनासिबत है। सनत तजाहुल आरिफाना। किसी बात को जानते हुए भी ला इल्मी का इजहार करना। सनम सुनते हैं तेरी भी कमर है, सनम सुनते हैं तेरी भी कमर है, कहाँ है किस तरफ को है किधर है। इस शेर में महबूब की नज़ाकत बताई गई है। सनत हुस्न तालील। तालील के मायने हैं इल्लत या वजह बयान करना।
हुस्न तालील से मुराद है कि किसी चीज़ या अम्र की हकीकी इल्लत से तवज्जो हटाकर उसकी कोई और इल्लत बयान की जाए। निकला है लाला खाक के नीचे से सुर्ख सुर्ख, निकला है लाला खाक के नीचे से सुर्ख सुर्ख, रंगी हुआ शहीदों के खून में नहा नहा। सनत तलमी। किसी मशहूर क़िस्से, वाक़े, किरदार या शख्सियत के ज़रिए किसी बात की तरफ इशारा किया जाए। तलमी के इस्तेमाल से एक या चंद लफ्ज़ों के ज़रिए सारा वाक़या या क़िस्सा सामने आ जाता है।
बेख़तर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क़, बेख़तर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क़, अक़्ल है महवे तमाशाए लबे बाम अभी। ग़ज़ल का ख़ास मौज़ू इश्क़ है।
इसमें आशिक़ अपने जज्बात व एहसासात का बयान करता है। इसमें मामलात इश्क़ के साथ हिज्र व फ़िराक़ की कैफ़ियत बयान की जाती हैं। चंद शेर मुलाहिज़ा कीजिए। याद उसकी इतनी खूब नहीं मीर बाज़ आ, याद उसकी इतनी खूब नहीं मीर बाज़ आ, नादान फिर वो जिसे भुलाया न जाएगा। हम नशी पूछना इस शोख़ की खूबी मुझसे, क्या कहूँ तुझसे गरज़ जी को मेरे भाता है। बात करनी मुझे मुश्किल कभी ऐसी तो न थी, जैसी अब है तेरी महफ़िल कभी ऐसी तो न थी। इश्क़ मजाज़ के बाद ग़ज़ल का एक अहम मौज़ू इश्क़ हक़ीक़ी और तसव्वुफ़ है। नाहक हम मजबूरों पर ये तोहमत है मुख्तारी की, नाहक हम मजबूरों पर ये तोहमत है मुख्तारी की, चाहते हैं सो आप करें हैं हमको अबस बदनाम किया। अर्ज़ो समा कहाँ तेरी उसत को पा सके, मेरा ही दिल है वो कि जहाँ तू समा सके।
इश्क़ भी हो हिजाब में हुस्न भी हो हिजाब में, इश्क़ भी हो हिजाब में हुस्न भी हो हिजाब में, या तो ख़ुद आश्कार हो या मुझे आश्कार कर।
इश्क़ मजाज़ और तसव्वुफ़ के अलावा ग़ज़ल के बेशुमार मौज़ूआत हैं। ग़ज़ल ने इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मामलात का अहाता किया। चंद शेर पेश किए जाते हैं जिनसे ग़ज़ल के मुख्तलिफ़ मौज़ूआत की झलक देखी जा सकती है। मुफलिसी सब बहार खोती है, मर्द का एतबार खोती है। हम ना कहते थे कि मत दैरो हरम की राह चल, हम ना कहते थे कि मत दैरो हरम की राह चल, अब ये दावा हश्र तक शेख़ व ब्राह्मण में रहा। मेरी तामीर में मुज़मीर है एक सूरत ख़राबी की, हयोला बर्ख़ खिरमन का है खून गर्म दहख़ां का, है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, अब देखिए ठहरती है जाकर नज़र कहाँ।
ये मरहला भी मेरी हैरतों ने देख लिया, ये मरहला भी मेरी हैरतों ने देख लिया, बहार मेरे लिए और मैं तही दामन। मंजिलें गर्द के मानिंद उड़ी जाती हैं, मंजिलें गर्द के मानिंद उड़ी जाती हैं, वही अंदाज़े जहाने गुज़रा है कि जो था। बेदम हुए बीमार दवा क्यों नहीं देते, बेदम हुए बीमार दवा क्यों नहीं देते, तुम कैसे मसीहा हो शफा क्यों नहीं देते। अज़ीज़ तलबा, अभी आपने Ghazal Sinf और उसकी फ़नी खुसूसियात पर सबक़ समाअत किया। हमें यकीन है कि इसे आपने ज़हन नशीन कर लिया होगा। इस मौज़ू पर मज़ीद मालूमात के लिए आप इन किताबों से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। उर्दू गज़ल यूसुफ़ हुसैन ख़ां, गज़ल और मुताले गज़ल इबादत बरेलवी, गज़ल और मुतग़ज़्ज़िलीन अबुल्लई सिद्दीक़ी, बहरुल फ़साहत नजमुल गनी, उर्दू शायरी में सनाए ओ बदाए डॉक्टर रहमत यूसुफ़ज़ई।
हमें
आपकी कीमती राय का इंतज़ार रहेगा। हमारा पता है निज़ामत फ़ासिलाती तालीम, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, गच्चीबौली, हैदराबाद 500032। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए।